काव्य 20, सुभाशितो 12 दोस्तो, हवे आपने कवियों ना जीवन विशे परिचाई मिलाविये आ काव्य मां आपेला पहला सुभाशित ना कवी छे श्री राम नारायन विश्वनाथ पाठक तेहों साहित्य जगत मां शेष, द्विरेफ अने स्वैर विहारी ए त्रोण उपनाम्थी पन उलखाये छे तेमनों जन्व इस विशन अढ़ार सो सित्याशी मां अमदावाद जिल्लाना गाणोल गाम मां थायो हतो कवी श्री राम नारायन पाठके कविताओ, वार्ताओ, विवेचनों, निबंधो, छंद शास्त्र वगेरे जिवासाहित्य प्रकारों मां प्रदान करियो छे तेमने शेश उपनाम्थी कविताओ, द्विरेफ उपनाम्थी वार्ताओ, अने स्वेर विहारी उपनाम्थी निबंधो लख्या छे बार्दोस्तो, आकाव्यमा आपेला पहला सुभाशित्मा कविये, जगतना साचा दानवीर, अने शुर्वीर ना लक्षनों जनावीने आवा वीरोंने धन्यवाद पन पाठव्या छे आकाव्यमा आपेला बीजा सुभाशित्मा कवी छे, शुरी जलालू देन अल्वी, तेओ साहित्य जगतमा जलन मातरी उपनाम्थी पन ओढ़ खाय छे अने तेओ आपणा जानिता गजलकार पन छे, तेमनु जन्म इस विशन 1934 मा थायो हतो, तेमनु वतन खेडा जिल्लामा आवेलू मातर गाम छे 12 दोस्तो, आक आवेमा आपेलू बीजू सुभाशित मुक्तक छे, जना द्वारा कवी ये धेईशील, उद्यमशील, अने दान शील मनुष्यना मुल्यो उत्तम रिते समझाव्या छे आक आवेमा आपेला 30 सुभाशित ना कवी कोईज न थी, कैमके अहीं आपेलो दुहो लोक साहित्य मा थी उद्भाव्यो छे लोको थी अने लोको माटे, जे साहित्य निरचना थती रहे छे, तैने लोक साहित्य कहवाय छे लोको माँ प्रचलित बन्यू होई, तैवु साहित्य पण, लोक साहित्य छे, जेनो रचैता लोक समुदाय होई छे बाल दोस्तो, आक आव्यमा आपेलू थ्रिजू सुभाशित दू होचे जेमा पोतानी जातने घसी नाखी, अन्यने सुखी सदगुणी बनाव्वा मत्ता, संत अने अगर्बत्तीनों महिमा गावामा आव्यो छे आक आव्यमा आपेला चोथा सुभाशित ना कवी छे, श्री कुतुब आजाद, तेमनु जन्म, इस्विशन 1922, अमरेली जिल्लाना बगसरा गाम मा थायो हतो तेमनु मृत्यू, इस्विशन 2006 मा थायो हतो कवीश्री कुतुब आजादे, वर्षो सुधी तमन्ना नामनू मासिक चलावी, साहित्यनी उम्दा सेवा करी छे तेमने समाजनी सामप्रत समस्याने कैंद्र मा राखी, अनेक लोक भोग्य पद्यरचनाओं आपी छे आउप्रांत, तेमने बार जिटला पुस्तको पणाप्या छे बार दोस्तो, आ काव्यमा आपेलू चोथू सुभाशित गजल छे जमा कवीए नम्रतानू महिमा सुन्दर रिते समझाव्यो छे आ काव्यमा आपेला छिल्ला सुभाशितना कवी छे श्री वैनी भाई पुरोहित, तेओ साहित्य जगतमा संत खुर्षी दास उपनाम थी परणोल खाय छे तेमनो जन्म इसविशन उग्णिस्सो सोड मा जामनगर जिल्लाना जाम खंभाल या गाम मा थायो हतो तेमनों मृत्यू इसविशन उग्णिस्सो एशी मा थायो हतो तेमना पितानु नाम जम्नादास अने मातानु नाम गुलाब बहन हतो तेमने जर्मर, परोड यानी पदमनी अने नयना जिवा जानिता गीत संग रहो आप्या छे बाढ़ दोस्तो आ काव्यमा आपेला छिल्ला सुभाशित मां कवी ये चिन्ता, दुख, खट राग वगेरे भावो भुलाई जाय छे परन्तु एडशा रूपी आग क्यारे भुलाती न थी इभाव सरस रिते व्यक्त करयो छे बाढ़ दोस्तो हवे आपने काव्यनों श्रवण करिए एकल देता दान जे एकल जूंजत जंग एकल जग निन्दा सहे ए वीरोने संग मन्जिल हो जैनूधे ए रस्ता नहीं जूए उध्यमि हो हस्तनी रेखा नहीं जूए दानेश्वरी नुकाम छे खेरात बेच वी या चकनी जातने कदी दाता नहीं जूए आप बड़े कल खूणे धूप बधे प्रसरंत जग माएवा जनमिया अगर्बती नेसं पड़ो आवे छे त्यारे डालियो निची नमी जैने खरे खर नम्रता शूँँ छे जमानाने बतावे छे चेह ठरे दुखडा ठरे ठरी जाये खटराग पण इरखानी आग ठारे त्यम बमनी बड़े बार दोस्तों हवे आपने काव्यपंक्तियों ना गान साथे समोह गान करिए एकल देतादान जेहे एकल जूँजत जंग एकल जग निन्दा सहे ए वीरोने संग मन्जिल हो जैनू धै एरस्ता नहीं जूए उध्यमि हो हस्तनी रेखा नहीं जूए दानेश्वरी नुकाम छे खेरात बेच वी याचकनी जात ने कदी दाता नहीं जूए आप बले कल खूणे धूप बधे प्रसरंत जग माएवा जनमिया अगर्वती नेसन फडो आवेचे त्यारे डालियो निची नमी जैने खरे खर नम्रता शूँँ छे जमानाने बतावे छे चेह ठरे दुखडा ठरे ठरी जाये खटराग पन इरखानी आग ठारे त्यम बमनी बले बार दोस्तों हवे आपने काव्यपंतियों जोईने समुह गान करिये झालियो झाल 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 बार दोस्तों हवे आपने काव्यपंक्तियों वाँची ने समझिये एकल देता दान जे एकल जूजत जंग एकल जग निन्दा सहे ए वीरोने संग समझुती कवी कहे छे जे एकला कशाय प्रचार प्रसार के जाहरात वगर दाना पे छे जे एकला संगर्शोसा में लड़े छे जे एकला जगतनी निन्दा सहन करे छे एनी गणना वीरो मा थाय छे मंजिल हो जैनू धे ए रस्ता नहीं जूए उद्ध्यमी हो हस्त नी रेखा नहीं जूए दानेश्वरी नू काम छे खैरात वहचवी याचक नी जातने कदी दाता नहीं जूए समझूती कवी कहे छे जे मानस नू दिहेई लक्ष स्थाने पहचवानू छे ते रस्ता केवा छे वो क्यारेई जोतो नथी जे मानस महनत करवा मामाने छे ते क्यारे पोताना हाथ नी रेखाओने जोतो नथी जे मानस दानेश्वरी छे एनू काम तो हम्मेशा दान करवानू जिछे अने ए दाता क्यारे याचक नी जातने जोतो नथी आप बढ़े एकल खुणे धूप बधे प्रसरन्त, जग मां एवा जन्मियाँ अगरबत्ती ने संत समझूती पोतानी जाते एकला खुणामा बढ़ी ने बधे जिसुवास फैलावे छे एवा जगतमां बैज जन्मियाँ छे अगरबत्ती अने संत जेओ पोतानी जातने दुख आपी, बिजाने सुख आपे छे। फ़लो आवे छे, त्यारे डालियो नीची नमी जैने। खरे खर नम्रता शूँछे, जमानाने बतावे छे। समझुती, खुबज ओछा शब्दोमा कवी ये सुन्दर वात रजु करी छे। अहीं कवी कहे छे, जयरे व्रुख्ष ने फ़लो आवे छे, त्यारे ते व्रुख्ष नी डालियो नीची नमी जाय छे। अने जाने ए व्रुख्ष आँखी दुनिया ने ए बतावव मांगे छे, के खरेखर आनेज नम्रता कहवाय। चेह ठरे दुखडा ठरे, ठरी जाए खटराग, पण इर्खानी आग ठरे, त्यम बमणी बढ़े। समझूती, कवी कहे छे, जम स्मशान मा मढदानी चिताने लगाडेली आग, थुड़ा समय पची शांत थे जाए छे। तैम, तैनी साथे खराब मां खराब व्यक्ती ना दुखो, अने कजियो कंकास पर शांत थे जाए छे। पण इर्शानी आग, जम शांत करो, तैम बमणी बढ़ा करे छे। इटले के इर्शानी आग वद्तीज रहे छे। ए क्यारे शांत थती न थी। भाषा सज्जता, बाल दोस्तो, आपने अगावना एकमुमा विशेशन विशेश शिखी गया छिए। आजे आपने क्रिया विशेशन विशे जानकारी मिलाविये। जेवी रिते नामना अर्थमा विशेशता लावनार शब्दो विशेशन छे। बाल दोस्तो, अहीं आपेलू पहलू वाख्यवांचो, ते नीचे उतरी, जेमा उतर्वू एक क्रिया पद छे। हवे तेनी सामे आपेलू वाक्यवांचो, तेस सड़सडाट नीचे उतरी, जमा सड़सडाट शब्दने कारणे उतरवानी क्रियामा चोक्कस वेग जणाई आवे छे, बार्दोस्तो हवे अहीं आपेलू बिजु वाक्यवांचो, मेहुल लखे छे, जमाल लखवू, एक क्रि आपद छे, हवे तेनी सामे आपेलू वाक्यवांचो, मेहुल धीमे धीमे लखे छे, जमाल धीमे धीमे शब्दने कारणे लखवानी क्रियामा चोक्कस जड़पनो निर्देश करे छे, बार्दोस्तो हवे अहीं आपेलू त्रीजु वाक्यवांचो, हार ने थेली मा मुक् हवे तेनी सामे आपेलू वाक्यवांचो, हार ने साचवी ने थेली मा मुक्यो, जमा साचवी ने शब्दने कारणे मुक्वानी क्रियामा चोक्कस रीत जणाई आवे छे, बार्दोस्तो हवे अहीं आपेलू चोथू वाक्यवांचो, भारती हसे छे, जमा हस्वू एक क्रि पद छे, हवे तैनी सामे आपेलू वाक्यवांचो, भारती मोटे थी हसे छे, जेमा मोटे थी शब्दने कारणे हस्वानी क्रिया मां चौककसरीत जणाई आवे छे, बाल दोस्तो हवे अही आपेलू चिल्लू वाक्यवांचो, आशा दोडे छे, जेमा दोडवू एक क्रिया पद छे, हवे तैनी सामे आपेलू वाक्यवांचो, आशा जडप्ती दोडे छे, जेमा जडप्ती शब्दने कारणे दोडवानी क्रिया मां चौककस जडपनू निर्देश करे छे, आम क्रिया पदना अर्थमा विशेश्ता लाववा माटे तैनी साथे वपराता शब्दो उने क्रिया विशेशन कहवाई छे